दोस्तों, आपने देश में डबल डेकर पैसेंजर ट्रेन और डबल डेकर कार्गो कैरियर्स तो देखे होंगे, लेकिन अब indian railways पहली बार एक ऐसे कॉन्सेप्ट को लाने जा रही है जो रेलवे के लाइनअप को पूरी तरह से बदल कर रख देगा। दरअसल रेलवेज अब बहुत ही जल्द एक double decker cargo passenger coach को इंट्रोड्यूस करने वाली है, जो पैसेंजर और कार्गो दोनों को ही हैंडल करने में सक्षम होगा। तो वीडियो में आगे आज इसी कोच की डिटेल्स, डिजाइन और पहला प्रोटोटाइप कब देखने को मिलेगा उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि ये एक double decker coach होने वाला है तो इसमें अपर और लोअर दो डेक्स मौजूद होंगे और जो upper deck होगा उसमें तो पैसेंजर्स के बैठने के लिए 46 सीट्स, एक कंप्लीट pantry और वॉशरूम्स जैसी सभी फैसिलिटीज मौजूद होंगी। लेकिन जो lower deck होगा उसमें कार्गो को स्टोर करने के लिए स्टोरेज फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी और ये कोच लगभग 6 टन तक कार्गो को कैरी करने में सक्षम होंगे। और इनमें अवेलेबल स्पेस के हिसाब से एफएमसीजी यानी फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स जैसे छोटे कार्गो पैकेजेस को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। और वहीं इन कोचेस की डिजाइनिंग की बात करें तो RCF Kapurthala में कई सारी डिजाइन्स को कंसिडर करने के बाद अब रेलवे बोर्ड के द्वारा belly freight concept से इंस्पायर्ड डिजाइन को अप्रूव कर दिया गया है। हालांकि अभी इन कोचेस की प्राइस के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक कोच की कॉस्ट 2.7 करोड़ से 3 करोड़ रुपए के बीच एक्सपेक्ट की जा रही है। इसके अलावा इन कोचेस के पहले प्रोटोटाइप को अगले महीने तक तैयार कर लिया जाएगा, जिसके बाद RDSO इन कोचेस की टेस्टिंग और ट्रायल रन्स कंडक्ट करने वाली है। और अगर ये कोचेस ट्रायल फेज को कंप्लीट कर लेते हैं तो रेलवेज 20 कोच वाली दो ट्रेन्स को मैन्युफैक्चर करने का प्लान बना रही है। तो दोस्तों, इस पर आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।